हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Superalam Technical में। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो, मेरे पास वन प्लस नाइन आर का मोबाइल है, जिसका फ्रंट और बैक ग्लास दोनों का दोनों ब्रोकन है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इसका कंप्लीट GlassChange करने वाला हूं। और दोस्तों सबसे पहले तो वन प्लस नाइन आर जो डिस्प्ले आती है उसमें सॉफ्ट वाली डिस्प्ले होती है, जैसा कि Samsung S seven Edge, S eight, S eight plus, इनमें जो एज वाली डिस्प्ले आती है ना, फ्लेक्सिबल डिस्प्ले प्लास्टिक की, वही डिस्प्ले इसमें भी आती है। तो दोस्तों इस एलसीडी को मैं फ्रेम से बाहर निकाल के आपको बनाना सिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो को कंप्लीट देखना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर देना। सबसे पहले तो मैंने एलसीडी को अच्छे से चेक कर लिया, उसके बाद मैंने इसको सेपरेटर पे अच्छे से हीट करा है, फिर ब्लेड की सहायता से मैंने वायर को ग्लास के अंदर फंसाया है और बहुत ही प्यार से धीरे धीरे खींच के ग्लास के अंदर डाल लिया है। तो दोस्तों इस तरीके से मैं इसका कंप्लीट ग्लास उतारने वाला हूँ। उसके बाद इसका ग्लू साफ़ करने वाला हूँ। ग्लू साफ़ करने के बाद एलसीडी को, मोबाइल को कंप्लीट खोल के एलसीडी को फ्रेम से बाहर निकालने वाला हूँ। तो दोस्तों पंचिंग करने का इसमें क्या तरीका होने वाला है और एलसीडी को स्पेशली क्लीन करने का क्या तरीका होने वाला है, हर एक चीज़ आपको वीडियो में डिटेल से बताने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर देना। और दोस्तों अगर आपको भी अपना मोबाइल कुरियर के थ्रू भेजना है तो मेरे स्क्रीन पर नंबर डाल रखे हैं, आप कॉल या व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं। और इंस्टाग्राम आईडी Superalam Technical के नाम से है, आप हर जगह मैसेज करके फुल डिटेल में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना, वहाँ पर काफ़ी चीज़ें मैं बहुत कुछ यूट्यूब से पहले काफ़ी चीज़ें वहाँ ऐड करता रहता हूँ, तो वहाँ फॉलो ज़रूर कर देना। तो दोस्तों इस तरीके से मैं इसका कंप्लीट ग्लास उतारने वाला हूँ। ग्लास उतारने के बाद ग्लू साफ़ करने का स्पेशली तरीका देख लेना, ग्लू किस तरीके से साफ़ करता हूँ और स्पेशली पंचिंग करने में क्या-क्या सेटिंग करने वाला हूँ, वो चीज़ आपको वीडियो में देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको सेपरेटर से इसको अच्छे से हीट करते रहना है बीच-बीच में, और आप किसी से मोबाइल पकड़वा लेंगे तो बहुत ही आसानी से इसका ग्लास उतर जाएगा। इस तरीके से मैंने मोबाइल को पकड़वा लिया है और धीरे-धीरे करके इसका कंप्लीट ग्लास उतारने की कोशिश कर रहा हूँ। आप भी ये तरीका फॉलो करके बहुत ही आसानी से किसी भी फ्लेक्सिबल डिस्प्ले का ग्लास उतार सकते हैं बिना किसी ट्रेनिंग के। बस एक, एक दो बार आपको हाथ साफ़ करने के लिए प्रैक्टिस ज़रूर करनी पड़ेगी बड़े दोस्तों। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे जब तक आप कर ही नहीं पाओगे। इसलिए आप कोई सा भी मोबाइल आए वो आप बहुत ही ध्यान से फ्री माइंड होके उसका काम करेंगे ना, तो हंड्रेड परसेंट तरीके से उसका GlassChange हो जाएगा।
घबरा के काम करेंगे तो वो कभी काम होने वाला ही नहीं है। तो इसलिए दोस्तों फ्री माइंड होके अपना ग्लास बहुत ही प्यार से और धीरे धीरे करके उतारेंगे तो बहुत ही आसानी से ग्लास भी उतार लेंगे, ग्लू भी साफ़ कर लेंगे, एलसीडी को फ्रेम से भी बाहर निकाल लेंगे और पंचिंग भी कर लेंगे दोस्तों। तो दोस्तों इस तरीके से लगभग लगभग हमारा आधा ग्लास उतर गया है और इसको बीच बीच में हमें सेपरेटर पे अच्छे से हीट करना है। हीट करने के बाद वायर को इस तरीके से चलाते रहना है। तो दोस्तों यहाँ जो मैं वायर यूज़ कर रहा हूँ zero point zero four M M का वायर मैं यहाँ यूज़ कर रहा हूँ। ज़ीरो पॉइंट थ्री भी यूज़ कर सकते हो आप, क्योंकि ज़ीरो पॉइंट थ्री थोड़ा बीच में टूटता ज़्यादा है, इसलिए मैं zero zero point zero four M M का यूज़ कर रहा हूँ। तो दोस्तों इस तरीके से इसका मैं कंप्लीट ग्लास उतारने वाला हूँ। तो दोस्तों जहाँ कोने की साइड आप नीचे की साइड देखेंगे ना कोने में, वहाँ आप हमारा ग्लास बहुत ही ज़्यादा ब्रोकन है। तो जहाँ ज़्यादा ब्रोकन है वहाँ बहुत ही ज़्यादा सावधानी से आपको काम करना है। कई बार ये होता है कि कांच डिस्प्ले में धंस जाता है और डिस्प्ले हमारी ख़राब हो जाती है। उस चीज़ का भी स्पेशली आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों हमने एक अपना नया चैनल बनाया है, सुपर आलम व्लॉग के नाम से है। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, ऊपर आई बटन में भी लिंक डाल दूंगा। सुपर आलम व्लॉग के नाम से चैनल है, उसको दोस्तों स्पेशली सब्सक्राइब कर लेना। उस पर भी मैं व्लॉगिंग वगैरह थोड़ी बहुत करता हूँ, तो दोस्तों उस पर भी अपना प्यार ज़रूर देना, उस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना। दोस्तों मैं जयपुर के बहुत सारी स्पेशल स्पेशल जगह वहाँ जाता रहता हूँ और वहाँ का वीडियो मैं डालता रहता हूँ। तो दोस्तों वहाँ आपके सपोर्ट से मैं और भी जगह जाऊँगा और वहाँ का वीडियो भी शूट करके डालूँगा। तो दोस्तों अभी सपोर्ट करो भाई को। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल रखा है हमारे चैनल का, या तो यूट्यूब पर सर्च कर लो सुपर आलम व्लॉग, तो आपका चैनल का ना चैनल आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से हमने इसका कंप्लीट ग्लास उतार लिया। और जो कोने का दोस्तों मैं जैसा कि बोला था ये पीस है ना बहुत ज़्यादा टूटा हुआ था, इसको बहुत ही सावधानी से आपको हटाना है। तो दोस्तों इस तरीके से ये ये पीस मैंने हटा लिया है। अब दोस्तों मैं इसका अच्छे से एक बार सेपरेटर पर हीट करने वाला हूँ, फिर इसको ग्लू रिमूवर मशीन की सहायता से इसकी कंप्लीट ग्लू को साफ़ करने वाला हूँ। तो दोस्तों इस पर जो ग्लू स्टैम्प लगी हुई है ना, बहुत ही ज़्यादा हार्ड ग्लू है, जल्दी ये हटेगी नहीं। तो दोस्तों मेरे पास जो ये ग्लू रिमूवर मशीन है ना, इसकी जो मोटर की स्पीड काफ़ी अच्छी है, इसलिए कोई सा भी मोटा सा मोटा ग्लू बहुत ही आसानी से ये हटा देता है। और ये थोड़ा आपको वक्त लग सकता है, लेकिन बहुत ही ईजिली ये कंप्लीट ग्लू को साफ़ कर देगा। इस तरीके से करके आपको कंप्लीट डिस्प्ले को साफ़ करना है। और जितने भी मोटा मोटा ग्लू हटाने के बाद जो इस पर बारीक बारीक ग्लू लगा हुआ रहता है उसको आप तारपिन लिक्विड की सहायता से साफ़ कर सकते हैं। साफ़ करने के बाद एक बार मैं आपको एलसीडी वगैरह चेक करा दूंगा, फिर आपको एलसीडी को फ्रेम से बाहर निकालने का प्रोसेस बताने वाला हूं। तो दोस्तों इस पूरे काम में सबसे मेन होता है एलसीडी को फ्रेम से बाहर निकालना।
तो अगर आपने एलसीडी को बहुत ही प्यार से फ्रेम से बाहर निकाल लिया है तो आप बहुत ही आसानी से उसकी पंचिंग भी कर सकते हैं और कंप्लीट तरीके से काम कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से इसका मैं आपको ग्लू साफ़ कर रहा हूँ, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। और दोस्तों जिसको भी दोस्तों ये जो मोबाइल आया मेरे पास यूट्यूब पे मेरा वीडियो देख के ये बंदा आया था मेरी शॉप पे, तो दोस्तों यूट्यूब के थ्रू ये कंप्लीट ये बंदा आया मेरे पास। अब मैं इसका इस तरीके से काम कर रहा हूँ। अगर आपको मेरी शॉप पे विज़िट करना है तो शॉप पे भी विज़िट कर सकते हैं। शॉप नंबर बी नब्बे, रायसर प्लाजा, इंदिरा बाज़ार, जयपुर तीस बीस जीरो एक। ये मेरा कंप्लीट एड्रेस है। आप व्हाट्सएप पे मैसेज करके सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हमारी एलसीडी बिल्कुल परफेक्ट उतर गई है, टच भी परफेक्ट काम कर रही है। अब मैं इसका पैनल खोलने वाला हूँ। पैनल खोलने के बाद मोबाइल के जितने भी पार्ट्स है सबको बाहर निकालने वाला हूँ। पार्ट्स को निकालने का रीज़न यह है दोस्तों, क्योंकि मैं इसमें लिक्विड की सहायता से एलसीडी को फ्रेम से बाहर निकालने वाला हूँ कि लिक्विड हमारे मदरबोर्ड में, कैमरे में ना जाए, इसलिए मैं इसके सारे पार्ट्स को खोलने वाला हूँ। सबसे पहले तो हमने पैनल को बाहर निकाल लिया है। अब इसके जितने भी स्क्रू वगैरह है उसको प्रॉपर तरीके से खोल के पैनल पे ही रख ले दोस्तों। सारे सामानों को एक जगह रखे, इधर उधर ना हो। तो दोस्तों इस तरीके से इसकी कंप्लीट स्क्रू खोलने के बाद इसकी जितने भी पार्ट्स है, स्पेशली दोस्तों कैमरे के लिए मैं इसकी सारी चीज़ें खोल रहा हूँ। इस तरीके से एक बार मोबाइल को ऑफ़ कर लेते हैं, बैटरी का पत्ता भी निकाल लेते हैं। अब इसके जितने भी पत्ते हैं, बैटरी है, मदरबोर्ड है, सबको निकाल लेते हैं दोस्तों। रीज़न जैसा कि मैं बता रहा हूँ, एलसीडी को फ्रेम से निकालने के लिए मेरे को लिक्विड डालना पड़ेगा एलसीडी में, इसलिए मैं के मदरबोर्ड, बैटरी सब निकाल रहा हूँ, क्योंकि हमारे कैमरे गंदा ना हो और मदरबोर्ड में माइक वगैरह भी आते हैं, वो माइक ख़राब ना हो जाए दोस्तों, इसलिए दोस्तों मैंने इस सारे पार्ट्स को निकाला है। दोस्तों इस तरीके से हमने सारा पार्ट्स को खोल लिया है। तो दोस्तों अगर आपको भी अपना हमारा एज कोर्स ज्वाइन करना है, जिसकी फ़ीस बारह सौ रुपये है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। प्राइस ओनली बारह सौ रुपये मात्र है। एक महीने का कोर्स है। कोर्स में आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा, आपको जितने भी एज मोबाइल होते हैं उनका GlassChange करने का तरीका आपको दिखने वाला है। तो दोस्तों ज्वाइन करने के लिए चैनल पर, हमारे चैनल पर जाओ, सब्सक्राइब के बगल, बगल में ज्वाइन बटन लिखा होगा, उस पर क्लिक करोगे ना तो एक कोर्स है एज कोर्स, बारह सौ रुपये फ़ीस है। उसकी फ़ीस पेमेंट आपको करने के बाद हमारी जो प्लेलिस्ट बनी हुई है चैनल पर, प्लेलिस्ट में जाओ, एज कोर्स के नाम से एक फोल्डर बना हुआ है, उसकी जितने भी वीडियो है पेमेंट करने के बाद प्ले होने लग जाएगी। इस तरीके से आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे चैनल की मेंबरशिप को। तो दोस्तों आप देख पा रहे हो किस तरीके से मैं इसकी एलसीडी को फ्रेम से निकाल रहा हूँ। जैसा कि मैं और मेरी वीडियो है चैनल पे, जितने भी एज डिस्प्ले होती है वो साइडों से कर्व होती है, उसको मैं उस फ्रेम समेत एलसीडी को सेपरेटर पे चिपका के बहुत ही आसानी से निकाल लेता हूँ। इसमें क्या है कि मैं बीच बीच में हीट करता रहता हूँ अपने हाथों में मोबाइल पकड़ के, इस तरीके से कड़क पन्नी की सहायता से पूरी की पूरी एलसीडी को फ्रेम से बाहर निकाल रहा हूँ। तो दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट यही है कि एलसीडी को अगर आपने बहुत ही प्यार से बाहर निकाल लिया तो आप बहुत ही आसानी से कोई सी भी डिस्प्ले को बना सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हल्का हल्का मैं बीच में लिक्विड डाल रहा हूँ और कड़क पन्नी की सहायता से एलसीडी को चारों तरफ से फ्री कर रहा हूँ। तो दोस्तों जो ये डिस्प्ले है स्पेशली बीच से बहुत कम चिपकी हुई आती है, ओनली चारों तरफ से एक हार्ड टेपिंग आती है इस पर। अगर आपने वो चारों तरफ से इसको फ्री कर लिया है तो बीच में से तो ये चिपकी हुई रहती ही नहीं है, बहुत नाम मात्र की चिपकी हुई रहती है। तो दोस्तों देख पा रहे हो इस तरीके से हमारा ये लास्ट का कोना है, यहाँ से फ्री होते ही हमारी एलसीडी फ्रेम से बाहर निकल जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद कर रहा हूँ आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर देना। तो दोस्तों इस तरीके से हमारी एलसीडी फ्रेम से बाहर निकल गई है। तो दोस्तों हमारी एलसीडी फ्रेम से बाहर निकलते ही जितना भी हमने लिक्विड डाला है, सबसे पहले तो एलसीडी के पीछे से साफ़ कर लो, फैल्कन लिक्विड की सहायता से साफ़ कर लो। और सबसे पहले तो मैं आपको एलसीडी चेक करा के दिखा देता हूँ हमारी एलसीडी किस कंडीशन में है। तो दोस्तों आप देख पा रहे हो हमारी एलसीडी बिल्कुल परफेक्ट है। एक बार टच वगैरह भी मैं आपको चेक करा देता हूँ, उसके बाद इसकी पंचिंग करने का तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों पंचिंग करने में आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, सबसे पहले तो जो एज वाली डिस्प्ले की पंचिंग करता हूँ ना, उसमें मैं प्रेशर बढ़ाता हूँ, क्योंकि एज वाली डिस्प्ले होती है ना, कर्व होती है, उसको पूरी पंचिंग के लिए प्रेशर की ज़रूरत पड़ती है। इसमें आपको कोई प्रेशर की ज़रूरत बढ़ाने की ज़रूरत ही नहीं है। हमारी जो प्रेशर रहता है नॉर्मल जो एलसीडी की पंचिंग करते हैं ना, उसी प्रेशर पे हम इसको बनाने वाले हैं। बस ये टाइमिंग वगैरह जो वैक्यूम टाइम है वो सौ सेकंड का रखने वाला हूँ और जो होल्डिंग टाइम है वो बीस सेकंड का रखने वाला हूँ। प्रेशर में कोई भी चेंजिंग नहीं करनी है क्योंकि ये हमारी फ्लैट डिस्प्ले है लेकिन सॉफ्ट वाली डिस्प्ले है, इसलिए मैं टाइमिंग वगैरह बढ़ा रहा हूँ। इसमें प्रेशर की आपको बढ़ाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इसको मैजिक मोड पे ही मैं इसकी पंचिंग करने वाला हूँ। इस पर मैं जितने भी एज डिस्प्ले होती है ना, सबकी पंचिंग मैं इसी पे ही करता हूँ। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने इसको मशीन में डाल लिया है और मशीन को स्टार्ट कर दिया है। यह टाइमिंग दोस्तों सौ सेकेंड और बीस सेकेंड मैंने रखा है। इस तरीके से फटाफट इसकी पंचिंग कर लेते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो दोस्तों इस तरीके से हमारी एलसीडी की पंचिंग हो गई है। तो दोस्तों एक बार देख लेते हैं किस टाइप की पंचिंग हुई है। तो जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो बहुत ही शानदार पंचिंग हुई है, नाम मात्र के बबल है। इसको लगभग मैं तीन से पाँच मिनट एलसीडी को फ्रेम बबल रिवर में डालने वाला हूँ। उसके बाद इसकी पैकिंग करने का मैं आपको तरीका बता देता हूँ। तो दोस्तों पैकिंग करने में मैं जो काली ग्लू होती है उसका यूज़ करने वाला हूँ, क्योंकि इसकी टैपिंग मार्केट में नहीं मिलती है, इसलिए मैं बिना टैपिंग के ही इसको पैकिंग करने वाला हूँ। तो दोस्तों इस तरीके से हमारे कंप्लीट बबल निकल गए और एलसीडी बिल्कुल फिनिशिंग से तैयार हो गई है। तो दोस्तों इस तरीके से मैं लिक्विड का यूज़ कर रहा हूँ, काले लिक्विड का यूज़ कर रहा हूँ, ट्यूब का यूज़ कर रहा हूँ और एलसीडी को प्रॉपर फिनिशिंग से, प्रॉपर फिटिंग की सहायता से पैक करने वाला हूँ। और लास्ट में दोस्तों इस पर रबड़ लगाने वाला हूँ, क्योंकि पैनल और डिस्प्ले की पकड़ अच्छे से हो जाए हमारे फ्रेम पर, इसलिए इसको मैं रबड़ लगा के एक से डेढ़ घंटा छोड़ने वाला हूँ। तो दोस्तों ये जो मोबाइल आया था मेरे पास यूट्यूब के थ्रू आया था। यूट्यूब के थ्रू मेरे पास ये बंदा मेरी शॉप पे आया था और उस तरीके से इसने अपना काम करा है मोबाइल का। अगर आपको भी आप हमारी शॉप पे विज़िट करके काम कराना है तो स्क्रीन पर नंबर दिए हुए हैं, कॉल या व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं और सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से फटाफट इसकी एल सी नीचे का पत्ता होता है उसको पैक कर लेते हैं और इसके बाद इसके नए जो पैनल आया है उसको अभी लगा लेते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से इसका कंप्लीट ग्लास हमारा चेंज हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको भी अपना मोबाइल कुरियर के थ्रू सही कराना है तो स्क्रीन पर नंबर दिए हैं, इंस्टाग्राम आईडी Superalam Technical के नाम से है, आप सारी जानकारी वहां से प्राप्त करा सकते हैं और गारंटी के साथ अपना GlassChange कर सकते, करवा सकते हैं। तो दोस्तों जो भी डिस्प्ले आती है, डिस्प्ले की रिस्क मेरी रहती है, उसमें बाई चांस GlassChange करने में डिस्प्ले डैमेज जो रहती है तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल डिस्प्ले लगा के देता हूँ। वैसे तो डैमेज होती ही नहीं है, बाई चांस हो भी जाती है तो आप बेफिक्र रहो, आपका ओरिजिनल और गारंटी वाला काम ही होने वाला है हमारे पास। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने इसके पैनल को और डिस्प्ले को पैक कर लिया। इसके बाद एक बार इसकी एलसीडी को साफ़ करके मैं इसकी टच वगैरह चेक करा देता हूँ। फिर इसमें थोड़े बहुत मैं खड़े रबड़ लगाने वाला हूँ, क्योंकि इसकी जो पैनल और एलसीडी की फिटिंग हर जगह से प्रॉपर तरीके से आ जाए। तो दोस्तों इस तरीके से हमारी टच वगैरह बिल्कुल परफेक्ट काम कर रही है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था, ये मेरे पास मोबाइल यूट्यूब के थ्रू आया था। यूट्यूब के थ्रू हमारी शॉप पे विज़िट करा था कस्टमर। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने उसका कंप्लीट GlassChange करा। लास्ट में एक बार मैं आपको उस बंदे को भी दिखा देता हूँ। तो दोस्तों इस तरीके से मैं अपना सबका काम करता हूँ बिल्कुल फिनिशिंग से। तो दोस्तों इस तरीके से ये भाई आए थे हमारी शॉप पे मोबाइल का काम कराने। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना।